आफ ये निई दिष्ट गर्णारव मिश्ट्स तो कि मैं रिकवादिन भी ओन करती है तो इसका है ए exhibition यह होता है कि हम इंपोर्ड लिखतें और इंपोर्ट के बाद हम उचके बाद इसके आगे लाइडरी का नाम लिखतें इससे क्या होगा कि आकर पूरी लाइभरेलिट उठके इधर Edd हो जाएगी अगर आपको कोई अच्छा अब लाइब्री क्या होती है बेसिकली लाइब्रेरी इस सेट फंक्शन जो के आपके उसके अंदर होते हैं जैसे मैं अगर यह रैंडम इसको यहां पर पोस्ट करता हूं फिर हम उसको स्टेडी करते हैं कि इसमें बहुत सारी चीज़ें आपको नहीं समझाएंगी अब इसलिए लाइब्रेरी है इसमें आपको समझने का काम है भी नहीं लेकिन फिर भी हम कुछ चीज़ें जो हैं वो देखते हैं तो लैब्रेयी में देखो आपके पास क्या है क्लास है ठीक है एक क्लास है उस क्लास के एक इंहेरीट इक फंक्शन है और उसके अंदर आपके पास यह मै्थर्ट है रैंडम का मैं ठय्ट का में सीट पाम एक का मैं रेट स्ट detention का method है ठीक है अब method कहां पर है method basically आपके पास जो parent library है उसके अंदर ये method आपका बना हुआ है और आओ उसको override भी कर सकते हो अब जो आप करते हो import random तो क्या करता है वो ये पूरा code और इसके अंदर जितने भी आपके पास system बने हैं वो सब को उठाके लाके आपके पास वो इस लाइबरेडी के आपके इस code के अंदर add कर देता है अब आप क्या कर सकते हो अब इस library का कोई भी function इस्तमाल कर सकते हो random. सब्सक्राइब्लक तरह यहां करें अचैसे सब्सक्राइब और जैसे माट्व्री इस्तमाली याचि पेडम पर ऐस्ति यह लागो पते हैं ठीक है यहां पर मैंने ABC किया और चॉइसेज में और के इकल टू थी कर दिया अभी क्या करेगा कि यह जो यह लिस्ट है इस लिस्ट के अंदर से रैंडम ली तीन वैलियूज उठा के उसको प्रिंट कर देगा या उसको रिटर्न कर देगा अब उसमें वह वैलियूज रिपीट भी हो सकती है जैसे अब देखो यहां पर नाइन आया फिर नाइन फिर वन आया और इसी की जगा अगर मैं रैंडम डॉर्ट सेलेक्शन होता ह इसको क्या मौत पड़ी है हाँ ठीक है स्लोग होगा यार कफी स्लोग होगा यार यह समयर यह इदर नेट का भी काफी मसला है अब करने ने अच्छन भाई आरे को इस था एक तो और एक वार पर दोटा सेंपल स्वरी अब रेंड़ डॉट सेंपल यह करता है सेंपल चूंकि आपको पता है कि एक पॉपुलेशन के अंदर से पोई भी वैली उठा के लेकर आता है तो यह हमने आर में देखा था अपने कोर्स में तो यहां पर क्या करता है यह रेंडम डॉट सैंपल बिसीकली इसी के अंदर से अब हो क्या रहा है कि यह आपकी लाइबरी का नाम है यह किदह चला जा जा और जो यह यह बिसीकली आपका अगर आप देखो ना तो यह एक फंक्शन बनाया हुआ है इस रेंडम की लएबृरी के अंदर सब्सक्रbank अब धार हुआ मैं यहां से अगर क्लिक करों यहां पर तो मैं पर तूम्हें पर मुझे सोर्स कोड़ इसने ज़ींट ओवा ऊफ़िए चाहिए यह जैसे यहां पर इस नहीं है यह बता दिया ये सोर्स कोड़ और्लीमेंट हूआ है वह जितने functions इसके implemented है उसका code आपको पास सामने आ गया यह basically this is the beauty of an open source language के आपके पास जितनी libraries है उसका source code भी available है editable form के अंदर कुछ जगों पर कुछ languages के अंदर आपको इसकी सिर्फ ना compiled version मिलता है चब पाइफन के अंदर भी वाइदर वे आप compiled version बनाते हैं जिसको हम कहते है जैसे .py file होती है तो उसको कोई बंदा edit नहीं कर सकता लेकिन वह काम अब तब करते हैं जो आपके सारे काम हो इसी में convert कर लेते हैं तो अब basically आपको library का structure समझ आ गया है कि basically किस तरह से अच्छा अब यहां पर मैं एक और काम भी कर सकता हूं कि मैं from random import random अब क्या हुआ अब मैंने गया मैंने इस random की library के अंदर से मैंने सिर्फ एक यह function import कर दिया बजाए इसके कि मैं पूरी library लेकर रहा हूं मैंने इसको efficiently इस्तेमाल करने के लिए मुझे सिर्फ एक ही चाहिए था अब मैं करता हूं अब मैं यहां पर random लिखता हूं यह करता हूं और मैं वुझे रैंडम नमबर देजाता है ठीक है लेकिन अगर मैं यहां पर random.sample लिखना चाहूंगा या कुछ इस तरह तो वो जाहर है वो चीज नहीं आएगी विकाज नाव रैंडम इस फंक्शन और नॉर्ट लाइब्र इस तो यह बिसीकली डिफ्रण्स है कि यहां पूरी लैबरेली लेकर आ रहे हो और यहां पे आप सिर्फ आ सिर्फ सिर्फ एक फंक्शन आप लेकर आ रहे है तो कभी कभी आपको डेटा प्लॉट करना होता है नहीं क्लिछ आप करते हो कि आपके पास एक रैंडम वैडियू अगर आपने कोई भी random value आपको चाहिए लेटसे आपको 0 से लेके 100 की range में चाहिए तो आप random value को multiply by 100 कर दोगे तो यह आपको 0 से 100 तक की values दे देगा इसकी हमें एक example यह यूँ कर लेते हैं कि हम कोई भी value लेते हैं let's say data is equal to random x for x तो यह क्या करेगा यह बिसिकली 100 random values generate कर देगा ठीक है अच्छा अब data को visualize करूँगा तो यह बस 100 मुख्तले values मेरे पास आ जाएंगी ठीक है ना यह इस तरह से यह complete values आगी एक list की form अब मुझे इसको visualize करना है तो मेरे पास एक library है matplotlib ठीक है और उसमें प्लॉट उसका एक function एक basically एक sub class है जिसमें से मैंने sorry matplotlib वो है क्या कहते हैं एक class है और प्लॉट जो है वो उसका एक function है जिसको मैंने एक नाम दे दिया ठीक है as plt अब plt करने का फाइदा क्या है कि अब मुझे बार बार यह पूरी चीज़ लिखने के बजाए मैं सिर्फ plt लिखके उसको करूँगा let's say मैं इस data को plot करना चाहता हूं और उसके मैं data रिख देता हूं ठीक है तो यह उसने मुझे data प्रिंट करके देए वह data उसने मुझे visualize कर दिया यह notice करने की बात है कि मैंने इसको सिर्फ data दिया था जिसमें सिर्फ यह y की values थी तो उसने x की values बेसिकली उस लिस्ट का index उठा दिया है अब देखो कि जीरो पर वैल्यू जो है वह एक एक नॉन जीरो वैल्यू जीरो पर exist कर रही है और उसके बाद से लेके वह 99 तक जा रहा है ठीक है यह देखो यह आखरी वैली जाए वह 100 से थोड़ी सी काम है तो अगर आप यहां पर है कर थाहिए एक लिस्ट को प्रिंट कराना चाहते हो तो वह तरह से अब है फिल बंद आपके वाण और बहुत सार रहे हीघा रहे या से से इस्टोग्राम है थी है यह कैंग है हीस्टोग्रांब ऐ फिर जो inhaler कि ऐसकी चीजह होती है विन्स अफैट कर सकते हो बेंस कितने चाहिए हैं आपको लेट से 20 बेंज हैं ठीक है और कि पील्टी डॉट आइड आइड टाइटल मेरे खान में आप कोई भी टाइटल लग दो इसका इस्ट्रग्राम और पील्टी डॉट शो तो यह आपने उसका वो टाइक कर दिया अगर आप पील्टी डॉट शो करते हो तो वह जाहरे वह एक्पिसिट्ली आपको शो करता है पूरा का पूरा आप इसमें होता क्या है कि आप आप एक्स लेबल अलग से सेट कर सकते हो ठीक है लेट से इंडेक्स वैल्यूस प्ल्टी डॉट वाई लेवल इस डेटा ठीक है और फिर आपने उसको शो कर दिया तो यह आपके पास इस तरह से शो हो जाएगा अच्छा यह मैट प्लॉट लेप की लाइबरेरी हम बहुत ज़्यादा यूज करेंगे आगे तू डिस्प्ले एवरिटिंग इसकी मैंने पूरी एक विजुलाइजेशन की एक कम्प्लीट मैंने वह बनाई भी है अच्छा जी अच्छा आप कोई और लाइबरी को देखो कोई पाइथन का ना एक सब्सक्राइब है कि इसकी सपोर्ट बहुत ज़्यादा वेलेबल है सपोर्ट से मेरी क्या मुराद होती है कि अगर आप जाके नेट पर कोई भी काम करना चाहते हो ना मिसाल के तोर पे मैं करते हैं मैं जरा इसको प्रिजनेटेशन को स्टॉप करके दोबारा से शेर करता हूं पूरी टैब पूरी विंडो शेर करता हूं पी इसकी कि शेर अच्छी अब अब मैं यहां पर जैसे लिखता हूं ना कि एक मज़ी की चीज़ा है इंडीबी data in python ठीक है आप मोवीज का data है वह python के अंदर तरद को यहां पर एक यह बनीवी ॉप विध यह बिसिकली क्या है इस बिसिकली जो imdb का डेटबेस है जो ना मोवीज का वो डेटा आप डिरेकली python के अंदर इंपोर्ट कर सकते हो ठीक है और इसकी इस तरह की चीज़ें ढूंडने के लिए आपने लिखना IMDB और PYPI पीवाई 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 बेसिकली एक वेबसाइट है जहां पर आपके पास Python के सारे packages hosted होते हैं ठीक है Python package index इसको कहते हैं यहां पर आपके पास जितने भी Python में जो भी बंदा कोई Python का package बनाता है या Python की लाइबरी बनाता है वो यहां पर लाकर उसको search कर रख देता है जैसे मैंने panda search किया यह देखो pandas की बहुत सारी libraries आ गई अब आपने इसको install कैसे करना है कोई भी आप लाइबरी खोलो के ऊपर यह देखो यह command आ रही है pip install pandas2 ठीक है इसी तरह imdb की अगर मैं करता हूं तो यह आ रही है pip install imdbpy इसको यहां से copy किया वापस गए इधर यह लिखा और इससे पहले आपने डाल दिया एक exclamation mark और इसको आपने run कर दिया यह क्या करेगा यह download करेगा और इसको install करेगा यह successfully installed imdbpy अब यह गूगल को लैब में यह आपके session के अंदर install हो गया है जो आपका session expire होगा बारा घंटे के बाद या जब भी या बंद कर दोगे तो दुबारा आपको यह चीज इंस्टॉल करने पड़ेगी अगर आप अपने laptop पे कर रहे हो तो फिर नहीं करना पड़ेगा यह काम अच्छा आप इसको use कैसे करना है देखो यह सब चीज आपको ह डॉक्टमेंट बताएगा कि इसको इस्तमाल कैसे करना है देखो इसने जा किया इसने एक इंस्टेंस बनाया आई-एम-डी-बी फाइल का अब यह आई-एम-डी-बी का एक इंस्टेंस बन गया अब मैं लिखता हूँ आई-ए-डाट तो यह मुझे इसने मुझे सारी सारी वह डिटेल्स देदी कि मैं कौन-कौन से फंक्शन्स ले सकता हूं ठीक है मिसाल के तौर पर मैं यहां पर देखते हैं हाँ जैसे अगर मैं जैसे आ-एम-डी-बी पर जाता हूं अगर जैस्ट चेक मोस्ट पॉपिलर मुवीज चलो यह है कोई काम कमिंग टौ अमेरिका ठीक है और वे कैसी है कमिंग टौ अमेरिका पता नहीं कि मताशी डेंडम ले उठाई है कर तो यह देखो यहां आप से गया गया मैंने चलो भी यह यह यूज करते हैं उसको छोड़ा कमिंट्रों मेरा को अभी बल्के चेक कर लते हैं यह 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 नंबर है वेसी के लिए यह नंबर चेक करते हैं इस तरह करता है तो यह देखो इस नहीं क्या किया है इसने यांसे गट मुवी मैंने किया और मैंने वह वैल्ली डाली आध इसने यहां से मुझे एक मूवी टाइप का एक पुरा अबजेक्ट डेटर्न कर दिए अब मैं इसमें में मजूएद में details में जा सकता हूं اور मैं देख सकता हूं कि क्या क्या चीजें मैं इससे निकाल सकता हूं साटिके तार पे क्या चीज इसने दिय दी डі यह यहां फे तर या पैड़सIt in reps डामCय वह जुक करणित तो यह दियां टाम एक ही डिरेक्टर है और उसका नाम उसने बेसिकल इसके दो चीज़े बना दी एक उसका नाम है और वो है अब आपने इसको इसमें से डिरेक्टर का नाम निकालना तो कैसे दिखोगे फॉर आई इन डिरेक्टर प्रेंट आई तो इसको आइट्रेट करेगा और आपको नाम न करा दोगे सारी डेटा है कि इस क्या होती है कि आपको पता ही है कि हमने जब जेसन वो सारी जब डिक्षिनरी पड़ी थी तो वहां पर हमने कीज का कॉंसेप्ट पड़ा था यह जितना भी डेटा इस वक्त इस देश के अंदर है उस सब की कीज के नाम वह बिसे करी नहीं यह कि ठीक है स्वाइल के तवर पे कास्ट है ठीक है कि यह गयर डेटा इकस्ट प्रेकों नहीं जहां रहा है यहां और इसको यहां पर दिखा रहे है इसी तरीके से आप कुछ भी देख सकते हो इसमें ठीक है न तो यह बिसिकली एक एक इस वन अफ दा वन अफ दा लाइब्रेरी जो के यहां पर हमारे पास वैलिबल है जिस पर हम काम कर सकते हैं इसी तरीके से और बहुत सारी चीजों के अवेलिबल है मिसाल के दोर पर आप सिंपली यह करते हो देखो जो काम करना ना यूजिंग पाइफन उसको जिस गूगल करो कि अगया वही कोल देना अज नेट बाट स्लोग हो रहा है अन्यवेज जब तक खुल रहा है तो अचा इसके लावा अगर कोई एरर आता है आपको एरर हैंडलिंग कैसे करनी है लेट से एरर आपको आपको आता है लेट से मैं करता हूं और आई इन रेंज अचे एह iyi अचे मेरी ऑ스트ा कि आरीक इन प्रेंग अचे अचे हाँ एसन आ रही है अच्छा मिसाल के तौर पे देखो अभी मैंने क्या किया है मैं यहां पे मैंने इस गूगल सेच किया कि हाउ टू मर्ज 3 pdf फाइल उसलिंग पाइफhon लग को इसको इंस्टॉल करो और उससे वही गाम कर लो इससने क्या किया एक्स्ट्रेक्टिंग डॉक्फियां ए्पॉम्टेंच ही बात कर रहा है splitting documents page by page merging documents page by page cropping pages merging multiple pages into single page encrypting and decrypting PDF files ठीक है यह सारे काम यह आपके पास एक library पूरी इसने बना के दे दिये अब इसकी examples कहां से में देंगी कि यह काम कैसे करती है उसके लिए आप इसके home page पे जा सकते हो ठीक है mostly लोगों ने home page पे आपके source code डाला होता है यह देखो यह इन्होंने बता दिया कि source code पे कैसे काम करना है कि आपने output एक बना दी एक input बना दी फिर आपने title print कराना है तो कैसे कराना है page add करना है तो कैसे page add करना है clockwise rotate करना है कैसे करना है watermark डालना है जो भी आपने करना है तो आप कर सकते हो ठीक है एक अपकी हर लाइबरेरी की मिसारा की इन्फरमेशन आपको पर वैलिबल होती है और जो आपकी बहुत साधा यूज होती है इसे नंपाए लाइबरी एनपाए लाइबरी की अपनी जो डॉक्मेंटेशन यहां पर हमेशा आपके पास एक डॉक्मेंटेशन का पेज आ रहा होगा वहाँ चले जाओ यह आपके पास कंप्लीट इंफरमेशन है तुटोरियल मिल जाएंगे आपको एपसलोट बिगिनर्स गाइड है को यह लिनेर अलगेब्रा और अधिया आपको देता है तुट है इमेज़ भी आप शो करा सकते हैं उसी मैट लिप के अंदर ही ठीक है शेप कैसे करनी है डिमेंचन एक चीज की इंफरमेशन आपको नेट पर अवेलेबल है अश्युक्ति का शुक्ति है अप से रेलेवन्ट है और आपने उसको जाए वो प्रॉपली स्थमाल करना है ठीक है फॉर इसी तरह से एक चीज आई डीट्री यह मैंने सबसे पहले यूज की थी बेसे कि लिए यह क्या चीज आपके पास आपको ऑडियो फाइल्स होती आप और इंदर आपको उसका metadata होता है का नाम होता है and player का नाम होता है उसकी आपने अबर होता है आपको पीद्दी फाइल डाउंच पूर आंच्छ कर सकते हो इसकी पर रह्ल आपने मातच करना है फाल पर यह बशूंक did जो और अगर लेट से 8-10 MP3 फाइल है तो आपको अलग-अलग करना पड़ेगा सबसे बितरी है कि आप इसके अंदर लोड करो इस तरह से किसी फोल्डर में रखे डिरेट उसका लिंक दो और फिर जिस तरह से आप ये कोड लिखके चला दो तो आपकी पास चीन सारी उसमें से करना अपने ठीक है ना और इंपॉर्टन चीज यह कि पहला जो इसका वह आएगा मोस्टी मोस्टी टाइम के आएगा या क्या स्टैक ओवर फ्लो का एरर आएगा इसको क्लिक करोगे मोस्टी इसा 99 परशंट एर जो आपको आ रहे हैं ना वो किसी और को भी आ आ चुके होते हैं अनलेस आपको बहुत बड़े शेंचा हैं और आपको बिलकुल ब्रैंड न्यू चीज़ बनाना चाह रहे हैं मोस्टी जो चीज़े ना वह आपकी मतलब बाकी लोगों को भी वह एरर राय होते हैं और किसीने स्टैक ओवर फ्लो पर उच्छा होता है और स्टैक ओवर फ जब इन्पूट वरियबल ने वो चीज़ डालता था तो उसको एरर आता था तो देखो यहां पर लोगों ने कमेंट्स भी दिया होते हैं और फिर उसका अंसर भी दिया हो ठीक है उसका अंसर क्या था कि उसमें इन्पूट यूस किया था अलागी उसको राव इंपूट इस्तमाल करना चाहिए था और यह फैर पाइथन 3 में तो अब तो यह इन्पूट और राव इंपूट का फर्द फर्द खतम हो गया टैक ओवर फ्लो बहुत अची वेब साइट है औ तो आप यहां पर कंट्रिब्यूट भी करना शुरू करें कि स्टैक और फ्लो और गिट हब गिट यह दो ऐसे प्रोफाइल है जो अगर पाइथन का बंदा है तो वह इन दो पर अगर एक्टिव है न तो जैसे मिसाल की तोर पर यह बंदा है जो जी तो इसका बेसिकली अभ भी 2609 ठीक है और यह 2014 में पूछा था तो उस वक्त फिर पता नहीं इसका रेपिटिशन स्कूर कम होगा ठीक है और इसमें आप मदब अपने मर्जी के टैग्स वगरा से सर्च करके पाइथन अगर आपको पाइथन 3 आती है तो पाइथन 3 के आप बस क्वेस्टन सर्च करो और देखो कि आप अगर कोई रिस्पॉंड कर सकते हो शुरू में आपको शायद वो अलाओना कर रिस्पॉंड करना तो आप या तो कमेंट कर दो या जो जिस तरह भी आप हल्प कर सकते हो उसकी है पर एक लेवल के बाद फिर वह आपके जाए वह आंसर को एक्सेप्ट करना शुरू कर देता है इसके लावा कभी कभी यह होता है कि आपको कोई चीज मिलती है गिट हब पर अब गिट हब का मैं आपको एक बताता हूं इसको मैं साइन इन कर लों एक दफार आप आप यह कहां से जाए आप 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 अच्छा जी अब इसमें गिटहब क्या है गिटहब बेसिकली आपका वर्जन कंट्रोल का टूल है वर्जन कंट्रोल यह होता है कि मिसाल के तौर पर आप एक काम कर रहे हैं और आपने मिसाल के तौर पर एक कोड लिखा लेट से यह कोड था स्क्रेंट पूर्णिय। ईसाल की तौर है। अब आपने जब रण किया आपको कोई एरर नहीं आया आप नहीं कांट करके खतम कर दिया। अब आपने अश्झा नया वर्जन बनाना है या आपने आपणकी में बेझEMA़ लेट से चार-पांच यादसं देवैलपर्स काम कर रह तो आप उस code को कैसे आप manage करोगे, let's say आपके एक project आउसके अंदर 50 file ने आप कर अप हर file को कैसे manage करोगे, जी यह फाइल नबर A जो है इस पहले अली ने काम किया फिर A के उपर कोई किसी ने किसी और ने काम किया, let's say ऐहमद काम किया, लेकिन एमद की जो चीजें थी वह रोल बैक हो गई क्यूंकि एमद ने काम सही की नहीं था बी फाइल थी, उस पर भी एमद ने काम किया हूँ था, ठीक है, लेकिन वह करवट हो गई, तो इसको रोल बैक करना है, ठीक है मतलब के तोर पर यह मतलब हैं प्रोजेक्ट इस on February और उस पेश चान के तुरह पर ये मेरे पास एक गिटहब की लाइब्रीरिये बीसेखली ये पाइफं के अंदर लिखी हुई है ये करती है ये करती है कि आपके पास जो कोर्स Aira का जो आपका कोई कोर्स है जिसमें आपने अन्रोल किया हूआ है आप उस पूरे कोर्स को अपने लैपटॉप पर डाउनलोड कर सकते हो ठीक है और तो इसी तरह से एडएक्स की वेब साइट से आप डाउनलोड करके और उसको भी आप कर सकते हो लेकर इसमें वह वाले सिर्फ कोर्स आते हैं जो जिसमें आपने इंडोल किया होता है अब देखो यहां पर किया है कि यह आपके पास जो यह नजर आ रही है इस सारी फाइलें यह उस टूल की फाइलें और यहां से डिरेक्ट ली कोड डाउनलोड कर सकते हो ठीक है बिकाश इस ओल उपन सोर्स अवेलिबल तो यू अच्छा ओपन सोर्स आ कैसे बता चलता है यहा आप इसको इस्तमाल करके अपने तरफ लिजा सकते हैं मिसाल की तो पर अच्छा अब ब्रांचेस क्या होती है ब्रांचेस यह होती है कि लेट से मैंने यह देखा कि यार इस कोड के अंदर कोई मसला है और मैं डिवेलपर हूँ तो मैं ब्रांच रिक्वेस्ट करूंगा ब् उसमें काम करूँगा और फिर मैं इसको पुश कर दूँगा पुश करने का मतला यह बता है कि मिसाल के बार पर आप इस तरह समझो के आपके पास एक फाइल पड़ी भी थी आपने अपने दोस को कही कि यार इसके अंदर यह चीज़ें एडिट कर दे उसकी कॉपी आपने पास टोर रखी लेकिन उसको भी एक वर्जन दे दिया उसने वह चीज़ें जब एडिट की तो आपने उसके अंदर से जो चेंजिस थी उसको आपने अपनी फाइल के अंदर मर्च कर दिया तो बेसे के लिए होता है कि यह बंदा है और प्रीटो इसके पास है ओरिजिनल व देंगे और उस ब्रांच के अंदर जो है वो सारी चीजें उसने सीधी करेगा और फिर उसके बाद वो उसको इस में के साथ मर्च कर देगा यह बेसिकली आपका वर्जन कंट्रोल हो जाता है अच्छा पिर आप किसी भी वर्जन पर वापस जाना चाहते हो तो वह भी पॉस ही पूल रिवेस्ट पूल रिवेस्ट ने देख्व होती है को यहां पर लोगों ने क्या किआ लोगों च्छोटी-छोटी चीजें किया है let's say fix duplicate video files with tag यह किसी बंदे ने किस ने इस बंदे ने किया है ठीक है यह इस बंदे ने किया add vs code to get ignore और मतलब बहुत सारी चीज़ें देखो यह इसने और यह अब यह basically यह दे देता है main developer को main developer check करता है कि हाँ यार वाकई यह मसला था के नहीं था तो उसको वह करके और उसको मर्च कर देगा अब देखो कि यह जो लिखा ओपन पूल request basically this is the main request और यहां से मतलब यह basically request कर रहा है कि यार मुझे इसकी मुझे access दो ताके मैं इसको काम सीधा करूं ठीक है अच्छा अब यह इनका फाइदा क्या होता है देखो बहुत सारे codes होते हैं जो github पर direct पड़े होते हैं और आपको यहां से चलाने होते हैं especially जब deep learning की बात करोगे तो यहां पर github की repositories हैं जो के basically आपके पास जो के originally code available पड़ा है github इतना बड़ा code है कि इतनी बड़ी repository है कि यहां पर आपके पास जो Linux operating system है Linux operating system का source code भी इसके अंदर पड़ा हुआ है तो यह देखो कि यह आपके पास Linux scandal का source code पड़ा हुआ है जो कि Linus Torvalds खुद manage कर रहा है Linus Torvalds कौन है यह इस दा फाउंडर ओफ Linux operating system ठीक है और यह इतने एक्टिव हैं कि आभी देखो कि लास्ट जो कमेट है इस पर 21 hours पहले हुई है 21 hours अगो ठीक है 21 तो रोज बैठ की यह लोग काम कर रहे होते हैं आप इसके contributors देखो 5000 से ज्यादा contributors हैं जिन्होंने इस पर काम किया है ठीक है और ब्रांच इसने एक रखी वी है और पुल requests इस वक्त 321 आई हुए इस पर कि जो कहां लोग काम करना चाहते हैं 996 million commits हैं commits का मतलब यह कि मैंने चेंज करके submit करवाई तो उसको commit कहते हैं ठीक है तो यहां से आप अपने डाउनलोड करके और अगर आपके पास क्या कहते हैं अवेलिबल है आपका hardware अवेलिबल है तो आप पूरा का पूरा Linux का operating system खुद से अपने अपने इस पर develop कर सकते हैं ठीक है जी तो यह basically एक overview देना चाहर था मैं आपको GitHub का or API का ठीक है बस अब आपने करना यह है कि आपने अपने एर्दगिर्द जो भी आपके issues आपने उसको ठीक करना है देखो पहली चीज़ यह होती है कि मत आपने problem खुद से create करो और फिर उसको resolve करने की कोशिश करो मिसाल के तोर पे मैंने problem जो देखी चीज़ी कि यार powerpoint की presentation मैं python से कैसे बना सकता हूँ तो मैं आपको से यह उतासता हूँ कि yes it is possible कि मैं powerpoint की presentation python से बनाओ और उसके लिए एक library available है तो यह आप खुद से भी देखो कि कैसे आप बना सकते हो कि powerpoint ppt using python ठीक है इस तरह ms word using python कि यह सारी चीज़ें आप खुद से आप कर सकते हो नंपाई को एक दुफार कर ले ना फिर अगले दो तीन दिन बाद से फिर हम शुरू करते हैं नंपाई और बिसिकली अब रोड में हमारा यह होगा कि हम नंपाई पढ़ेंगे फिर pandas और फिर हम पढ़ेंगे matplotlib यह ज बेस्ट लाइबरी विच और यूज और फिर हम सी बॉंड भी यूज कर लेंगे सी बॉंड इस अलसो विजुलाइज़ेशन विद मैट plotlib ठीक है और पांडाई और नंपाई नंपाई में बेसिकली आपके पास निमेरिक ऑपरेशन होते हैं और पांडाई में आप एक्सल चीट से डेटा लाके और उसको अनलाइज कर रहे होते हो और डेटा फ्रेम्स की फॉर्म में एक्सल शीट में डेटा डाल भी रहे होते हैं तो नंपाई हम पढ़ेंगे तो इंचालला पांडास की भी अराम से समझ आज आज की किस चीज़ में कोई क्वेस्टन से तो बता अधराइस पर हम इसको आज के लिए खतम करते हैं तो इसमें हम कोट जब एड करते हैं उसमें मतलब की कैसे हम इसको विजुलाइज कैसे करते हैं मतलब कहना है मैं चाहरूं कि मैंने कोट मतलब क क्या रेंज होती है किस तरीके से हम कॉट मतलब के मैं के उसमे मैं क्रहिए क्वेस्टन यह कि एक बड़ा कोटी है मिसमें एड करें या च्छोटा सा गोट पी जढख सकते अंदर यहार आप कुछ भी कर सकते हैं और बाकी यह कि आप इसको ना अपने compiler से या उससे भी connect कर सकते हैं मिसाल के तोर पर देखो यह है ना यह entitled presentation है ठीक है जी मैंने यहां से किया इसको save copy as save a copy in github ठीक है अब यहां से मैं गया और मैंने इसको कह दिया जी authorize google अब यहां पर मेरे पास आगी है जी कि आपने किस repository के अंदर save करना है आपने पहले से बनाई होनी चाहिए अच्छा मैं आपको उसका पूरा प्रॉसस समझाए तो देखो यह मेरा जब आप खोलते हो ना अपना github तो यह पेज आता है आपके पास ठीक है यहां पर आपके प लेफ टॉप यह दे को यहां पर लिखा है नियू यहां से नियू रेपो आप बना सकते हो ठीक है लेट से मैं एक test रेपो बनाता हूं यहां पर test रेपो सही है और इसकी मैं description देता हूं कि this is test रेपो सही है अब आपने चेश्रेट करना कि क्या यह रेपो सबको वेलिबल हो यह स्वाइट तो लेट से उसको यह रखते हैं और इसमें रीट मी फाइल डाल देते हैं और क्रियेट कर देते रपो ठीक है अब यह बहुत सेक्ट टैस्ट गर्रीट ओगही जिसके पाँ छिसके अंदर एक रीट मी फइल पड़ी विए रीडी मी फाइल क्या होती है यह यहां पर मुझे जो repositories हैं उसमें वो मुझे एक test repo दिखा रहा ही है देखो यहां पर ही हूँ ठीक है और चुंके branch उसकी कोई नहीं है तो मैं directly उसकी branch main branch में उसमें merge करूँगा और यहां पर मैं इसका नाम लगता हूँ test file ठीक है अच्छा अब जब भी आप commit करोगे तो आपने उस वर्जन का नाम लिखना है लेट से मैंने का जी primary file वे एंड एड़ेट matplotlib लिव पेसिकली क्या एड़ेट matplotlib graphs ठीक है लेट से मैंने सिर्फ यही काम किया तो मैं बता दूँ आजी मैंने इस commit मैंने सिर्फ यह काम किया था ठीक है मैंने okay किया इसने यह गया इट created a copy और यह देखो इसने यहां पर जाके मेरे पास अब मेरी profile पे SNV की में क्या ना में रिपाजिटरी के दर गी मेरी बाकी यह टेस्ट अपों आगए ठीक है टेस्ट अपों में गए टेस्ट अपों में तेस्ट फाइल डॉट आई पी वाइन भी और इसने एक्जेक्ली वही जो फाइल थी जो वहां पड़ी थी उसने यहां क्या करता हूं मैं यहां से मैं हिस्टरी भी देख सकता हूं इस फाइल की देखो इसने यह पहला भी सिरे एक कमेट आरहा है मैं गिया करता हूं मैं इसमें कोई और चेंज करता हूं let's say मैं यहां पे इसको करता हूँ import numpy as np और data is equal to np array 1234 ठीक है यूँ अच्छा अब मैं यह करता हूँ मैं करता हूँ save or copy in github से और बलके एक मिट है रो यहां से मैं इसको करता हूँ अधर गिट अधर जिस्ट बना रहा है हुआ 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 है यह हुआ है कर दो अधर इसको करता हुआ है नाम कि इसका नाम देखता हूं मैंने कि इस नाम से सेव किया था टेस्ट फाइल dot IP YHA कोपी करता हूं यहां से मैं इसको दुबारा से से कर देता हूं इंक है इस डिपल सेट फाइल फाइल प्यों वी एडिट नमपाए यह देखते कि यह कॉपी अब देखो अब अब इसने की का बनाई उसने का वरजन अपडेट कर दिया है अब देखो यहां पे हिस्ट्री में पहले मैंने इनिशल कमिट किया था और एड मैट प्लोट लिट ग्राफ किये थे अब मैंने जब added numpy किया है तो उसने उसी फाइल को उसी फाइल में एक वो add कर दिया है क्या कहते हैं उसी में एक version add कर दिया है अब version control का मज़ा यह है कि लेट से आपके आपने यह काम किया ना added numpy वाला इससे आपकी फाइल होगी corrupt अब आपने यह वाली फाइल पर वापस जाना है तो आप इस कमिट की आईडी है इस कमिट आईडी से आप जाना है इस पर वापस जा सकते हो जो के आप github जब डाउनलोड करोगे इंस्टॉल करोगे तो इससे आपको बतल लग जाएगा वैसे अगर होगे आप जस्ट इस पर क्लिक भी करोगे तो भी आपको जाए वह डिफरेंसेज लोड हो जाएंगे कि आप के आपके जो अभी जो करंट चल रहा है उसमें और आपके इसमें क्या डिफरेंसेज जो आपकी IPYNB file होती है वो इस तरह से JSON format में होती है तो इस लिए ये इस तरह से शोग कर रहा है ठीक है तो इसे आप जड़ा प्लेराउंड करोगे तो आपको समझाज़ेगी कि अच्छा यार कहां पर difference आया लेट से मैं difference बिल्कुल end पर था तो यह नो new line at end of file अब यहां पर यह गया है इसने वह नमपाई वाली चीज़ यहां पर नहीं डाली इसने ठीक है लेकिन अगर अगर मैं लेट से वापस जाता हूं और नमपाई वाली यह दूसरी देखो शोव इंग चेंज्ज फाइल और ल आपको मुख्तिलिफ कलर में नजर आ रही है ठीक है और आपको यह नजर आ रहा है कि एंड पर मैंने यह नम पाए का कोड डाला था देखो सोर्स नम इंपोर्ड नम पाए जन पी एंपी यह सारी चीजें अभी चेंज हुई है यह पिछले बार में नहीं थी तो इस इस कॉल्ड वर्जन कंट्रोल कि आपने इस तरह से करना है चाहिए इसमें डाटा कुछ भी डाल सकते हो देखो मैंने एक चीज डाली है तो उसकी मैंने एक रेपो बना के इसमें डाल दिया है आप इसमें बड़ा कोड डालना चाहते हैं पूरा-पूरा लोग अपने कहते हैं इसे करते हैं तो वो भी कर सकते हो उसके लिए आप टूस कर सकते हो कोई जैसे पायचाम है या कोई बीक्तूल उसके अंदर जैना वो आप उसको डिरेक्टली गिटब से कनेट कर सकते हो और पर डिरेक्टली वहीं से कमिट कर सकते हो तो वह थोड़ा सा स्टेडी कर लोगे तापको पता लग जाएगा उसके लिए आपको जरूरी नहीं है कि आपको बार-बार मतलब यहीं से आके जो मकसद होता ना गिटब का वही होता है कि आपकी जी कंट्रिबूशन्स है ना अभी मेरी बहुत माठी हैं कंट्रिबूशन्स ठीक है ना तो यह बैसे कि लिए इसको ना हरा बरा होना चाहिए वैसे पूरे साल पर ठीक है जैसे फॉर एक्जांपल मैं अब यह किसी इसी पुतर की देखते हैं ना कोई यह यहीं पर आ रहा था ना यह टार वार्ड्स अब देखो ना आप इन इन भाई को देखो आप जड़ा ठीक है इनकी आप कंट्रिबूशन्स देखो के दो हज़ टू थू थाउजन सिट्स एन एटी सेवन कंट्रिबूशन्स इन लास्ट ब यह पर हारा है बसकली यह ना अमीन आलम यह बंदे लागा इसकी वी देखो इसकी वी मतलब जुलाइब तक इसकी वी काफी ज्यादा कंट्रिबूशन्स रही है उसके बाद से सिकेंट्रिबूशन्स काम हो गई ठीक है तो कोशिश यह करने चाहिए कि यह दो चीजें दो ज अगर आप उस लेवल पहुंच जो तो स्टैक ओर फ्लोव पे क्वेस्टिन्स के आंसर दिया करो ताकि आपका प्रोफाइल बने और उससे बंदा खुद भी सीखता है कि अगर कोई क्वेस्टिन का आंसर देगा ना तो पहले खुद ट्राइब करेगा कि यहार वाकई जैसे तो फार इसांपल बेस्ट पर टू रिटर्न मुल्टिपल वैल्यूज और एरर फ्रॉम मैथर्ट तो बैसे कि अभी एरर के बारे में कोई चीज है तो इसका एक अंसर अल्रेटी बंदा ने दे भी दिया ठीक है अच्छा गिटहब पर एक और चीज़ है जो के इंपॉर्टेंट है वह यह कि आपकी जितनी वी गिटहब पर सोर्स कोड़ा उसको आप एक प्रॉपर तरीके से यहां पर डाल सकते हैं जैसे मैंने यह पाइफन की कुछ टुट टॉट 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 बनाये थे और वह बिसी के लिए गिटहब पर बैने डाले वे थे पाइफन प्रोग्रामिंए एकसरसाइस के नाम से तो यह आपकी क्या जुपिटर वह जुपिटर की फाइल्स या गुगल को लैब की फाइल्स थीक है और इसमें सेवन कमेट्स हैं तो सेवन कमेट्स के हिस देख सकते हैं कि हमने कैसे के एक फाइल बेसे के लिए आपके पास यह थी उसका मैंने उस फाइल का नाम चेंज किया तो उसने उसको भी एक कमिट अलग से कमिट डाल दी तो यह पूरी हिस्ट्री आ रही होती है हर बंदे ने क्या क्या काम किया सो चौब यह इस फाइल पर यह आज का मकसद एगी था कि यह मैं आपको पूरा एको सिस्टम समझाओं के पाइफन के अंदर या इसके अंदर काम हो कैसे रहा है फिर पाइफन के फ्रेमवर्क्स बगरा हैं वह बाद में देखेंगे अब अगली क्लास का पता दो कब करने हैं मतलब दर इन चीजों को ए अज मंडे है न तो वेंजडे को एक सेशन कर लेते हैं ताकि नमपा हमें समझ आजा गया तो फिर उसके बाद फिर आपने वागी काम कर लेते हैं अब मेरी वेंजडे को भी है न अब क्या है वेंजडे को फेट है वा क्यों से पूछने पीजिकर अवार अधीस फेट है ठीक है यापके थेंकियो सो मच मेरे और में ये मेरी आरेम चलो सही है यापके पिर अचलो जिए आख कर दो दो कि विम लुटा